नमस्ते दोस्तों, आप सभी को अपने चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम आपको Microsoft Excel में VLookup को कैसे यूज़ करते हैं, इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एकदम सिंपल एक एग्जांपल दिखाऊंगा जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में VLookup को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे देखिए एक टेबल को डिज़ाइन किया है जहाँ पे मैंने लिया है name, date of join, salary और यहाँ पे हमने लिया है नेम और सैलरी को। तो दोस्तों, जब भी हम यहाँ पे किसी भी एम्प्लॉय का नाम टाइप करेंगे, टाइप करने के साथ ही ऑटोमेटिकली उनका जो सैलरी है वो आपको यहाँ पे दिखाएगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे VLookup formula को अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्रिएट करेंगे जहाँ पे सारे एम्प्लॉयज़ के नाम होंगे। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको चले जाना है डेटा टैब में। डेटा टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है डेटा वैलिडेशन में। डेटा वैलिडेशन में क्लिक करने के बाद यहाँ से डेटा वैलिडेशन में आपको जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही डेटा वैलिडेशन का एक विंडो देखिए यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ से आपको चूज़ कर लेना होगा लिस्ट को। चूज़ करने के साथ ही नीचे देखिए यहाँ पे सोर्स नाम का एक बॉक्स आया है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और टेबल में से जितने भी एम्प्लॉयज़ के नाम है उनको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट एक बार ओके करेंगे। ओके करने के साथ ही यहाँ पे देखिए, ये देखिए दोस्तों, एक ड्रॉप डाउन लिस्ट जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे देखिए सारे एम्प्लॉयज़ के नाम आ चुके हैं। यहाँ से आप किसी भी एम्प्लॉय को सिलेक्ट कर सकते हो। अब मैं दोस्तों यहाँ पे आपको VLookup के फॉर्मूला को अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे लिखना होगा इक्वल VLookup। लिखने के बाद फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन कर लेना है और यहाँ पे देना होगा आपको लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू हम यहाँ पे नेम के इस सेल को सिलेक्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे आपको देना होगा कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे टेबल एरे देना होगा। तो टेबल एरे में हम यहाँ पे पूरा टेबल को सिलेक्ट कर देंगे। तो हमने यहाँ पे टेबल एरे में पूरा टेबल को सिलेक्ट कर दिया है। फिर यहाँ पे आपको देना होगा कॉलम इंडेक्स नंबर। तो दोस्तों कॉलम इंडेक्स नंबर मतलब कि सैलरी हमारा टेबल में तीसरे पोजीशन पे है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो हमको यहाँ पे कॉमा देने के बाद लिखना होगा थ्री। फिर और एक बार आपको यहाँ पे कॉमा देना है और एग्जैक्ट मैच के लिए आपको यहाँ पे ज़ीरो लिखना है। लिखने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर करना है आपको। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए उस एम्प्लॉय का जो सैलरी है वो यहाँ पे आ चुका है। तो ये देखिए दोस्तों, उस एम्प्लॉय का जो सैलरी था वो था 99,800, तो वो देखिए यहाँ पे आ चुका है। जब आप यहाँ से किसी भी एम्प्लॉय को सिलेक्ट करोगे तो उसका जो सैलरी है वो आपको यहाँ पे दिखाएगा। आप यहाँ से किसी भी एम्प्लॉय को सिलेक्ट करके उसका सैलरी को फाइंड कर सकते हो।
तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में VLookup formula को अप्लाई कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.